क्या आपने कभी जो गाजर का ग्रीन्स आते हैं उसकी कढ़ी खाई है? वो भी बहुत टेस्टी बनती है, राजस्थान की बहुत ही फेमस रेसिपी है ये। तो चलिए शुरू करते हैं इसको। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने गाजर के जो ग्रीन्स आते हैं वो लिए हैं, उनको अच्छे से मैं क्लीन कर लूँगी। मतलब क्लीन तो मम्मी जी कर रहे हैं, मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। <laughs> तो उसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे और फिर इस तरीके से कट कर लेंगे। तो ये ना बहुत ही टेस्टी वाली कढ़ी बनती है, राजस्थान में तो बहुत ज़्यादा बनाई जाती है। जब भी सर्दियों का मौसम होता है ना तब हम बनाते हैं इसको। दो तीन इस बार इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि जितनी भी इसमें मिट्टी लगी हुई है वो निकल जाएगी। तो अच्छे से वॉश कर लें ताकि कोई भी मिट्टी इसमें ना रहे। इस तरीके से रगड़ते हुए हम अच्छे से वॉश कर लेंगे इसको। फिर इसको अच्छे से निकाल लेंगे हम और फिर क्या करेंगे अभी बताते हैं आगे की प्रोसेस। तो अभी क्या करेंगे, इसको निकाल कर फिर इसको दाल के साथ बॉईल किया जाएगा। तो पहले जो है वो हम बनाएंगे दाल और पालर को बॉईल करके एक सब्जी तैयार होगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने मिक्स दाल ली है, आप चाहें तो कोई भी सिंगल दाल भी ले सकते हैं, लेकिन मैं मिक्स वाली यूज़ कर रही हूँ। और फिर इसके साथ ही लेंगे हम हल्दी और नमक। तो जस्ट हल्दी और नमक के साथ इसको हमें बॉईल करना है और पानी बहुत ज़्यादा हम नहीं डालेंगे, उतना ही डालेंगे कि अच्छे से पक जाए। तो उतना पानी हम यूज़ करेंगे और कुकर में तीन से चार सीटी लगाने तक हम इसको बॉईल कर लेंगे ताकि दाल जो है अच्छे से गल जाए। तो पानी डाल लेंगे हम कुकर में और फिर इसको पका लेंगे। तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरीके से। अभी देखो इसमें कोई फ्लेवर नहीं है, सिर्फ हल्दी और नमक का फ्लेवर आएगा, लेकिन जब हम कढ़ी बनाएंगे तब इसमें काफ़ी फ्लेवर्स आ जाएंगे। ये मैंने लिया है छाछ। छाछ में मैं डालूंगी बेसन। बेसन के साथ ही थोड़े से हम मसाले डालेंगे जैसे कि हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर और नमक, और इन सबको मिक्स कर लेंगे। और इसका एक हमें बैटर बनाना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाएंगे क्योंकि फिर तो ज़्यादा गाढ़ा बनाएंगे तो बेसन का जो है गाढ़ा घोल तैयार हो जाएगा और फिर कढ़ी नहीं बन पाएगी। तो बस इनको मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से हमें चलाते हुए पकाना है। तो जब तक कि इसमें बॉईल नहीं आ जाता तब तक हम इसे चलाते रहेंगे, अदरवाइज़ जो छाछ है वो फट जाएगी और हमारी जो कढ़ी है वो पूरी बिगड़ जाएगी। तो इसको इस तरीके से चलाते हुए पकाएंगे जब तक इसमें बॉईल नहीं आ जाता। तो आप किस तरीके से कौन-कौन सी कढ़ी बनाते हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। ये देखिए इसमें अच्छे से बॉयल आ गया तो इसका कलर भी चेंज हो गया है, हल्दी जो है वो पकने लग गई है। अब हम क्या करेंगे, इसको बीस पच्चीस मिनट पकने देंगे अच्छे से। तो उससे क्या होगा ना, जितनी अच्छी कढ़ी पकती है उतनी ही ज़्यादा वो टेस्टी बनती है। और आप देख सकते हैं इसका कलर भी काफ़ी चेंज होता जा रहा है। तो बस इसको इसी तरीके से हमें पकाना है।
उसके बाद हम क्या करेंगे, जब ये कढ़ी जो है हमारी अच्छे से पक जाएगी तब हम इसमें जो हमने दाल और पालर बॉईल किए थे वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो किस तरीके की है। यहाँ पे हम जो दाल पालर हमने बॉईल किया था उसको खोल लेंगे और देखेंगे कि कैसा वो तैयार हुआ है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे पानी नहीं है, बिल्कुल लिक्विड ही हमने तैयार नहीं की है इसको, थोड़ा सा पानी डाल के हमने बॉईल किया था। अभी हम ये सारा जो दाल और पालर है ये कढ़ी में ट्रांसफ़र कर देंगे। अभी इसमें देखिए मैंने कोई तड़का नहीं यूज़ किया है, कोई तड़का हमने नहीं लगाया है, क्योंकि तड़का हम बाद में लगाने वाले हैं। और जो दाल एंड पालर है उसको भी हम इसमें डालने के बाद 10 मिनट तक पकाएंगे। अब हम क्या करेंगे, तड़का पैन में लेंगे तेल, इसके साथ ही हींग, ज़ीरा, राई, थोड़ी सी अजवाइन, दो सूखी लाल मिर्च, चार लौंग और ये जो है मेरे पास कुटा हुआ लहसुन है। तो लहसुन जो है एकदम से कूट लेंगे हम, चाहे तो आप चॉप भी कर सकते हो, बट कुटे हुए लहसुन का फ्लेवर और भी ज़्यादा निकल कर आता है तेल में। तो बस इस तड़के को हम अच्छे से इस तरीके से पका लेंगे और जो तड़का है हमारा बहुत ही टेस्टी सा तैयार हो रहा है। यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्च हम यूज़ करेंगे तो उससे क्या होगा ना, तड़के का कलर भी चेंज हो जाएगा। और इसको भी बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है लाल मिर्च डालने के बाद, वरना लाल मिर्च जो है वो जल जाएगी। और अभी ये तड़का हम डाल देंगे कढ़ी के ऊपर और आप देख सकते हैं जो कलर है कढ़ी का वो एकदम से चेंज हो गया है, काफ़ी इसमें फ्लेवर्स आ गए हैं। तो ज़रूर आप इस तरीके से ना ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है ऐसे कढ़ी। और तड़के में तो मतलब चार चांद लगा दिए तड़के ने इस कढ़ी में। <laughs> तो ज़रूर इस तरीके से जब भी आप कढ़ी बनाओ ना, कोई भी तरीके की कढ़ी बनाओ, उसमें इस तरीके का तड़का ज़रूर लगा कर देखना, बहुत टेस्टी लगता है। मैं तो इनफैक्ट जब भी चाहे वो कढ़ी पकौड़ा हो चाहे सिंपल कढ़ी हो, कोई भी कढ़ी बनाओ, इस तरीके से ज़रूर तड़का लगाती हूँ। और फिर लास्ट में हम ऐड कर देंगे इसमें कटा हुआ हरा धनिया। और बस ये हमारी जो दाल palar ki kadhi है ना, बहुत ही टेस्टी वाली ये बनकर तैयार है। बाजरे की रोटी के साथ तो बड़े ही मतलब मज़े आ जाते हैं इसको खाने में। तो ज़रूर इसको ट्राई करना और मुझे बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching my video.